So welcome back everybody to the another video of Minecraft. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने फ़ोन में माइनक्राफ्ट के लिए कैसे texture pack को बना सकते हैं। तो एक texture pack को बनाने के लिए आपको कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, जिसका नाम मैं आपको बताने वाला हूँ। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, because हम लोग वन के के बहुत क्लोज हैं। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो अब बात करते हैं कि हमें किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी एक texture pack को बनाने के लिए। तो सबसे पहले आपको दो ऐप्स की जरूरत पड़ेगी एंड इसके साथ ही आपको कुछ यूट्यूबर्स के texture pack की भी जरूरत पड़ेगी। आप अपने किसी भी फेवरेट texture pack को उठा सकते हैं। तो पहले ऐप का नाम है जेड आर्चीवर एंड दूसरे ऐप का नाम है क्विक एडिट। I think कि आप लोग जेड आर्चीवर को यूज करते ही होंगे, अगर नहीं करते तो डाउनलोड कर लीजिएगा। ये दोनों ऐप्स आपको प्ले स्टोर पे फ्री में मिल जाएंगे। Then आपको जेड आर्चीवर को ओपन करना है। अब ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखना। तो मैंने यहाँ पे अपने एक texture pack का फोल्डर बना के रखा है, बट अगर आपने नहीं बनाया तो ये सारे टेक्सचर पैक्स आपको डाउनलोड फोल्डर में मिल जाएंगे। तो अब आपको किसी एक texture pack पे व्यू करना है। व्यू करने के बाद आपको पैक डॉट एम सी मेटा मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा ऑप्शन कॉपी करने का, तो कॉपी करके आपको बैक आके पेस्ट कर देना होगा। पेस्ट करने के बाद आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एरो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है एंड क्विक एडिट ऐप को खोज लेना है। ऐप को खोजने के बाद आपको इस पे क्लिक करके ऑलवेज पे क्लिक कर देना होगा। Then आपको थोड़ी देर वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे इसके डिस्क्रिप्शन को चेंज कर सकते हैं, तो मैं भी इसे चेंज कर लेता हूँ। डिस्क्रिप्शन को चेंज करने के बाद आपको फाइल पे क्लिक करके सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको यहाँ पे डन कर देना होगा। इसे करने के बाद आपको वापस से फाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेव एज पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद आपको इंटरनल स्टोरेज पे जाना है एंड आपको अपना फाइल खोजना है। खोजने के बाद आपको वापस इसी में आपको पेस्ट कर देना होगा। इसे पेस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको इसे सेव कर देना होगा। अब आपको वापस से जेड आर्चीवर को ओपन कर लेना होगा and pack dot M C meta पे क्लिक करके इसे कट कर लेना है। कट करने के बाद आपने आपने जहां से इसे कॉपी किया था वहीं पे आपको इसे पेस्ट कर देना होगा। पेस्ट करने के बाद आपको वापस से बैक चले आना होगा। अब ये नाम से तो आपका texture pack हो ही चुका है, सॉरी नाम से नहीं है। तो सबसे पहले इसे रीनेम करके इसको अपना नाम दे देते हैं। तो अब ये हमारे नाम से texture pack हो चुका है। अब अगर आप लोग चाहें तो इसके अंदर भी कुछ चीजों को चेंज कर सकते हैं, वो भी बाकी सारे पैक्स में से उठाकर। अब आपको सबसे पहले किसी और texture pack में व्यू करना है। व्यू करने के बाद आपको इस पे क्लिक करके एसेस पे क्लिक करके डॉट माइनक्राफ्ट पे क्लिक करके यहाँ पर आ जाना होगा। Then आपके texture pack में यहाँ से जो भी नहीं होगा उसे आप इसे कॉपी करके आपके texture pack में पेस्ट कर देना। जैसे मेरे में shaders एंड लैंग्स नहीं है, इसलिए मैं इसे कॉपी करके अपने texture pack में पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के लिए आपको यहाँ से कॉपी करके बैक चले जाना होगा। बैक जाने के बाद आपको अपने texture pack को ओपन कर लेना होगा। बट texture pack को ओपन करने से पहले आपको फोल्डर में इसे पेस्ट करके वापस से इसे कट कर लेना होगा। कट करने के बाद आपको वापस से अपने टेक्सचर को खोज के उस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको एसेस पे जाके माइनक्राफ्ट पे जाके यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना होगा इसे।
ऐसे ही करके आप लोग इसमें अपने टेक्सचर्स भी ऐड कर सकते हैं। तो हाँ, अब आपका texture pack बन चुका है। तो अब हम लोग इसे माइनक्राफ्ट में लगा के देख लेते हैं कि क्या ये वर्क करता है। हम लोग गेम में आ चुके हैं, यहाँ पे ओर्स में भी टेक्सचर आ चुका है, ओर्स के साथ बाकी सारी चीजों में भी टेक्सचर आ चुका है, यानी कि हमारा बनाया गया texture pack वर्किंग है। तो हाँ, वीडियो में बस इतना ही था। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।